उस दिन से अनुच्छे 370 के सभी खन लागू नहीं होंगे सिवाई खन पेट के पांच अगस्त को धारा 370 हटी थी 2019 को तब कश्मीर से इंटरनेट भी हट गया तो ये है भव्य राम मंदिर का भव्य प्रवेश द्वार के ठीक सामने मैं इस वक्त खड़ा हुआ पांच अगस्त ये तारीक अब एतिहासिक होती जा रही है पांच अगस्त 2019 को आर्टिकल 370 हटाया गया था और पांच अगस्त 2020 को राम मंदिर का भूमी पूजन हो रहा है आज के समय में बिना इंटरनेट के रहना कितना मुश्किल है ये सब जानते हैं पर जब से कश्मीर से आर्टिकल 320 हटाया गया है तब से वहाँ के लोग बिना इंटरनेट के रह रही है और मेंस्ट्रीम मीडिया में इस बात का जिकर कितनी बार हुआ है ये तो कहना मुश्किल है अब भी मीडिया हमारा किनी और ही मुद्धों में व्यस्त है अब आपको Zee News पर लगातार दिखा रहे है किस तरह से घंटी घंटे बोड़ा भरोसा मतलब सोचा था है अपने जीवनकाल में ये एक शन आप देखेंगे जीते जी अगर कश्मीर की बात करें तो 5 अगल्स 2019 को अमिच चान इस संसद में आर्टिकल 370 हटाने का एलान किया था के खंड एक के साथ पठी अनुचे 370 के खंड तीन द्वारा परदत सक्तियों का प्रयोक करते हुए राष्ट्रपती संसद की सिफारिश पर ये गोशना करते हैं कि यह दिनांग जिस दिन भारत के राष्ट्रपती द्वारा इस गोशना पर अस्त्रक्सर किये जाएंगे और इसे सरकारी गैजेट में प्रकासित किया जाएगा उसके बाब से कितनी बार बीजेपी नेता किश्मीर दौरे पर गई ये तो कहना मुश्किल है पर जब भी विपक्षिन नेता किश्मीर जाना चाहते थे तो उने रोखा गया हम तो करोना के चलते कई दिन लौकडाउन में रहे पर कश्मीर जब से आर्टिकल 370 हटाया गया है तब से ही लौकडाउन में है ये सब मीडिया में कोई मुद्धा नहीं है कश्मीर के लोग बिना इंटरनेट के ही जीवन पतीत करने पर मजबूर है इस मुद्धे पर अधिक जानकारी एंडे टीवी के वरिष्च पत्रकार रवीश कुमार ने अपने शो प्राइम टाइम में दी पांच अगस्त को धारा 370 हटी थी 2019 को तब कश्मीर से इंटरनेट भी हट गया धारा 370 के हटने के पांच दिनों बाद यानि 10 अगस्त 2019 को पत्रकार अनुरादा भसीन सुप्रीम कोट चली गई कि सरकार ने इंटरनेट बैन किया है क्यों बैन किया है इसे जनता को नहीं बताया है जनवरी के आदेश में सुप्रीम कोट ने इंटरनेट के बैन को मौलिक अधिकार से जुड़ा था बाद के आदेशों में ये कसोटी गौन होती चली जाती है इस दोरान 80 लाग की आबादी ने बगएर पूरी स्पीड के इंटरनेट के कैसे अपना जीवन जिया इसकी बारीक डिटेल आपको नहीं मिलेगी महमारी के दोर में इंटरनेट के कितने गुन गाया जा रहे जम्मु कश्मीर के पूर्व राजपाल सत्यपाल मलिक ने 50,000 नौकरियों कश्मीर के लोगों को देने की बात कही थी जमानों को दे देंगे और ये वेकेंसी भर देंगे लार्जेस सिंगल रेक्रूट्मेंट ड्राइव है ये आइस स्टेट की लाइसमें कभी इतना नहीं हुआ है कि 50,000 लोग एक साथ भरती हुए हैं सेंटर काम कर रहा है इस बात पर कहां कहां फौज की भरती हो कहां CRPF की हो कहां BFF की हो कहां लदा की स्काउट की हो वो अलग से है उसमें लाकों लोग उसमें आएंगे लेकिन ये 50,000 हमारी जो सरकार है उसमें भरती होंगे पर कुछ रिपोर्ट्स की माने तो किश्मीर में 80,000 से जादा पद खाली पड़े हैं और इन्हें भरने पर अभी कोई चर्चा नहीं हो रही है इसके इलावा जम्मु किश्मीर के पत्रकारों पर युए पे भी लगाया जा रहा है लगता जिन पत्रकारों को पुलिट प्राइल्स मिला वैं भी जम्मु कश्मीर के ही थे इसके बाद मेंस्टीम मीडिया में उन वेजेता पत्रकारों की काफिय लोचना भी हुई थी कश्मीर के बड़े नेता हाउस अरेस्ट में है हाल ही में सैफुदिन सौस का मुद्दा सुर्कियों में रहा था सरकार की दिल कि उन्हें हाउस अरेस्ट में नहीं रखा गया पर सैफुदिन सौल्स को पत्रकारों से बात करने से रोका गया इसको आप तो हीलाइट जाए सकते सुप्रीम कोट के सामने इसुट वोनड जाता है इसको आप तो हैलाइट जा Det top the list अगर वे अजाब है तो उन्हें रोका क्यों गया पर मीडिया में ये भी मुदा नहीं है शायद ना ही कभी हूँ रफैल के भारत आने से पहले हमें रफैल न्यू स्टूडियो में देखने को मिला था इस पार आप मंदिर बनने से पहले ही देख सकते हैं कि मंदिर कैसा दिखेगा तो ये है भव्य राम मंदिर का भव्य प्रवेश दुआर इसके ठीक सामने मैं इस स्वक्त खड़ा हूँ एक बार फिर साफ कर दें कि ये आर्टिस्टिक इंप्रेशन है जिहां ये वर्चुल टूर है इसी अंदाज में आपको जब मंदिर बने का आच से दी या चार साल के बाद तो ऐसे ही अंदाज में आपको उसका प्रवेश दुआर दिखना चाहिए भूमंडब निर्त्यमंडब होते हुए आप भूल मंडब में पहुँचेंगे और उसके बाद गर्बगरे हैं जहां पर रामदला विराजबान होगे खास बात ही है कि फर्स फ्लोर पर एक सो पतीस खंबे होंगे आप देख रहे हैं लगातार बड़ी कवरेज और ये देखिए भवे राम मंदिर जी आप भवे राम मंदिर ये जीनूस का राम मंदिर है अभी इंतजार है राम भकतों को वो लोग जो आयोधा नहीं जा पा रहे हैं वो जीनूस देखकर प्रभुशी राम के दर्शन जो ह वो कर सकते हैं जब भी ऐसा कोई मुद्दा सुर्खियों में होता है तो न्यूस रूम उन्हीं मुद्दों में बदल दिया जाता है चंदरियान हो या सर्जीका स्ट्राइक या फिर रफैल पर जो असल मुद्दे हैं जैसे की बेरुस कारी क्या आपने कभी न्यूज रूम को इस मुद्धे पर बदलते देखा हैं। भारत में करोना के केसेज 19 लाक के पार जा चुके हैं। रोज के अब कुल मामले 50 हजार के पार हो चुके हैं। वहीं हॉस्पिटलों में बढ़ते बिलों के कारण लोग लगातार परेशान हो रहे हैं। अब कर दो दो बढ़ते पर्मिशन मंगा हैं। सिब बेख पेख चलो में पेख आज में बेख देंगे यां। मेरे को कुछ कषित रहे हैं। भरापर है कि मेरे को सिथोने के पर देना है। इसके ना अज आज आपकर ठीक आज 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 कशस्य दर बहुते हैं। और मीडिया में ये मुद्दा है ही नहीं बिहार और असाम बाड की चपेट में हैं और वहीं सुशान सिंग राजपूत पर नितीश कुमार ब्यान दे सकते हैं लेकिन बिहार में आई बाड पर वे चुप क्यूं है मीडिया भी उनसे सुशान सिंग राजपुत पर ही सवाल कर रहा है ना की बाड़ पर क्या भारत में राम राज्ये की शुरुवात इस तरह से होगी?